पिहार में हमारे गटबंदन ने एक बात जनता के सामने रखी है इस यात्रा में हम पांच न्याए की बात कर रहे हैं उनमें से एक न्याए उसको आप समाजिक न्याए कह दीजिए उसको आप हिस्सेदारी कह दीजिए उसको आप भागिदारी कह दीजिए उसके बारे में हम काम कर रहे हैं मैंने पहले बाशनों में कहा है कि इस देश में अलग-अलग वर्ग के लोग हैं पिछणी जात के लोग हैं दलित हैं आदिवासी हैं माइनौरिटी हैं जनरल कास्ट के लोग हैं हर समाज में कमजोर लोग हैं ओबिसी समाज देश का सबसे बड़ा समाज है मगर अगर मैं आज आपसे पूछू कि इस देश में ओबिसी समाज की अबादी कितनी है आप इस सवाल का जवाब नहीं दे सकते कोई नहीं जानता और मैं सिर्फ एक बात आपके सामने रखना चाहता हूं आप देश के किसी भी सेक्टर को देख लो सरकार की बात करनी है तो मैंने पिछले बाशनों में कहा जो देश की सरकार को चलाते हैं नब्बे अपसर है आई-एस के अपसर है नब्बे में से तीन OBC वर्ट से आते हैं और अगर नब्बे अपसर पूरे के पूरे बजट के बारे में निन्ने लेते हैं तो ये OBC अपसर 100 रुपे में से 5 रुपे का निन्ने लेते हैं तो सरकार में ना OBC की ना दलित की ना अधिवासी की भागिदारी है सरकार को छोड़िये हिंदुस्तान की सबसे बड़ी 500 कंपनीज को देख लीजिए उनकी लिस्ट निकालिए उनके मालिकों के नाम पढ़िए आपको उनकी नाम में से एक धलित एक आधिवासी एक पिछड़ा नहीं मिलेगा मीडिया को देख लीजिए अख्बारों को देख लीजिए टीवी को देख लीजिए एक मालिक OBC वर्ग, दलित वर्ग, आधिवासी वर्ग का आपको नहीं मिलेगा रिपोर्टर मिल जाएंगे उनको भी कोने में बेठा रखा है जो उनके दिल में वो बोल नहीं पा रहे है मगर सीनियर मैनेजमेंट में और मालिकों में आपको एक OBC एक दलित वर्ग, आधिवासी नहीं मिल सकता प्राइवेट एजुकेशन के सिस्टम को देख लीजिए प्राइवेट कॉलेजे उनिवर्सिटीज को देख लीजिए प्राइवेट हस्पताल देख लीजिए एक मालिक आपको OBC दलित आधिवासी का नहीं मिलेगा तो मैं सिर्व यह सवाल पूछ रहा हूँ कि अगर हम समाजिक न्याय की बात कर रहे हैं तो यह तो स्पष्ट है कि हिंदुस्तान के किसी भी सेक्टर में पिछडों को आधिवासियों को दलितों को न्याय नहीं मिल रहा है अब सवाल बनता है पहला कदम क्या होना चाहिए किसी को चोट लगती है पहला काम डॉक्टर कहता है पैर में चोट लगती है पहला काम डॉक्टर कहता है ऐसे करो एक्सरे जाके कर लो एक्सरे करने के बाद साफ पता लग जाता है कि हड़ी कहां से तूटी है मैं सिर्व यह कह रहा हूं कि समय आ गया है कि हिंदुस्तान का एक एक्सरे हो जाए एक एक्सरे हो जाए उसके बाद MRI भी हो सकता है मगर पहले एक एक्सरे हो जाए किस देश में किसकी कितनी अबादी है लोगों की किंती हो जाए जेनरल कास्ट के इतने लोग है उसमें से अमीर इतने है ओपी सिजात के इतने लोग है उसमें से अमीर इतने है गरीब इतने है किसान इतने है मजदूर इतने है भूके इतने है आदिवासी के इतने लोग है इसमें आदिवासियों में अलग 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 ट्राइब्स के इतने इतने लोग हैं दलित इतने हैं इसमें दलितों में ये अलग-अलग लोग हैं ये भूके मर रहे हैं ये मजदूरी कर रहे हैं ये सलक बना रहे हैं बस मैं ये ही कह रहा हूं समाजिक नयाय का ये ही मतलब है और समाजिक नयाय का पहला कदम देश का एक्सरे करना है झाल झाल